कि अला अब्रिवन वैलकॉम टू बैंकिंग पजल आज हम लोग करेंगे टॉप हेंडेट पजल सीरीज का डे नंबर बारा और मैं अल्रेडी इकरा लेक्चर कवर कर चुका हूँ अगर आप लोग को देखना है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो और मैं आज करूँगा दो एसबेट प्योप्रिलिम्स लेवल का पजल जो कि अब लोग का एक्सपेक्टेट रहेगा एसबी प्योप्रिलिम्स के लिए ठीक है जिनको भी हिंदी में सॉल्व करना है वह सकते और जिनोंने हमारा टेलेग्राम चलन को नहीं जोइन करा है वह टेलेग्राम दस लोग है जो कि दस फ्लेट में रहते हैं फाई इस्टोरी बिल्डिंग के अब चलो आगे देख लेते हैं वेर्दा बोटम मोस्ट फ्लोर इस वन एन दा टॉप मोस्ट फ्लोर इस फाइब there are two types of flat on each floor हर एक में दो फ्लेट है हर एक फ्लोर में दो तरह का यहां से जो कंडिशन दिया ना यह कोई क्राम का नहीं है यह सब बढ़ा के बढ़ा कर दिया है पजल को बढ़ा कर दिया गया है जाकि पजल बढ़ा लगए ठीक है यहां से आप लोग का कोई इंफोमेशन पढ़ने का नीड़ नहीं ठीक है यही तक आप लोग का इंपरेंट था अब चलो हम बना लेते हैं पांच फ्लोर पहले तो एक पांच चार तीन दो और एक ठीक है और 10 फ्लैट बॉलाता ठीक है और हर एक फ्लोर में 2 फ्लैट बॉला यह तो हम दो पॉसेटेश लेकर चलते हैं अगर आगे नीड हो तो आगे भी ले लेंगे ठीक है और क्या बुलाता एक से लैट है एक और एक वाइट अर एक और एक य् Principal मे रहत यह जो आ है यह आगर उस इसको एरेज कर देते हैं यह मैंने दो पॉसलेटी यहाँ पर बनाया हूँ ठीक है और नोट में क्या देया हुआ इप परसंद लिव इन एन फ्लोर एबॉब बिलोग अदर परसंदेन फ्लैट टाइप और बोद दा परसंद मस्ट बी सेम मतलब देखो इसका क्या है अगर कोई परसन है अगर किसी फ्लोर के ऊपर दो क्या बोखका एन फ्लोर एब आफ बिलोगर कोई फ्लोर बति है चीज्टा हमा स्वाज परन परसंद दीन फ्लैट टाइप परसंद डिवा ना सैम रहीगा माल लोगो कि वाई है एक से उपर रहता है ठीक है इसका क्या मतलब हो सकता है चलो इसको हम दूस्ता ले ले ठीक है आप लोग पास एक सवाई फ्लेट है एक सवाई फ्लेट है ठीक है यह एक सवाई फ्लेट है अब बुलाना ए जो है ना बी के उपर कही रहता है ठीक है बी के उपर रहत या दोगो डैनकरा टाइप औप पॉर्सर्ट मुस्टेी सेम अगर अगर एकवी आपका एकशल ने होगा और बी अगर वाइस Muito आगर को या थे बोलना चाREAM यह दोनों सैम होगा थिक ही यह यहां लिख लेता है फ्लोर करके और काट देते हम लोग एक जी अब आगे देख लिए एम लिफ सम्वेर टुदा साउथ वेस्ट आप ल टेकर एम जो है ताउथ वेस्ट आप एल एल पहले तो हम एल बना लेते हैं ठीक है एल के साउथ कि इदर होता है एल के साउथ इदर होगा और वेस्ट कि इदर ओगए यहां से इदर होगा वेस्ट पस्सिम्क आठेक है तो मेरा यहां आ जाएगा ठीक है अब देखो आप देख सकते हो यहाँ जो और यहां पर आपका हो जाएगा और यहां से हमको पता चल जाता है कि आर जो होगा X प्लेट में कंफरम है और यह यह मतलब दोनों सेंअ प्लोर में रहेगा इहाँ यह वाला कंडिशन जो बोला थर इसी को सतिसफाइड कराना यह दोनों सेंअ फ्लेट में रहेगा या तो X में रहेगा या तो Y में रहेगा लेकिन देखो ये वाला हमको कंफर्म हो रहा है कहां से कंफर्म हो रहा देखो भई एक sug इ absorption क incorpor यहाव लाट में रहेगा है तो के यह टो आगे और युद्स नोर में अगर है कि क्यों जोहाई की तूफोड अबॉप बस्ट चाहसी है और देखो यह हो सकता है या फिर वाइप लेट में सकता है इसका कोफ JAC Anbon अदू नहीं इसमें भी नहीं कोई कन्फरमेटिन विला आगे देख लेते हैं जे लिफ्स थ्री फ्लोर अबोब एम जे लिफ्स फ्लोर अब एम कि यह एम बोला था ठीक है और यह दोनों सेम प्लेट में रहेगा देखो यहाँ सेम को लेकिन एम को देखकर हमको पता चल रहा है कि यह एकस्फट्ड में होगा ठीक है वाई में नहीं होगा देखो एम लीजिव और कहा है अब क्या हो रहेता है पुर्ण को यांथ शोट है या फेलों कोई सी नहीं हमको मिल क्यों मिल रहा थैं या तो एकस्फ में होगा या या आप चलो हम लोग इसको बैठा लेते हैं अपर हम कोन बाला कंडिशन ले जो वाला बोले हो गों वही ले ले लिकिन इत्ले लिए ये वाला कर रहा है देखो हम इसको बैठा लेते हैं ठीक है के देखो के और एल जो है वाई वाई फ्लेट में तो कंफर्म है और अगर हम यहाँ पर के बठा देए फस्ट पॉसिबल केस में यहाँ पर बैठा एक छोड़कर एल बैठा है तो क्या के यहाँ बैठ सकता है नहीं बैठ सकत किया यहां भी नहीं बढ़ा सकते क्यों कि बुदा था एंभट में युक्न यóg पर क्या हो रहा है व कि मार हम थो चाहिए साफ वेस्थ में तो यह भी पॉसिबल नहीं है मतलब इसका कोई possible case है यह नहीं ए। तो इसको हम erase कर देते हैं और इस case को हम देख लेते हैं ठीक है आःगा है अगर यहां बटा दे एक छोड़कर ल यहां बटा दे तो यह possible है क्योंकि यहां बटा है तो वेस्ट में म 10 अब देखो इसे का एक दूसरा केस ले लेता है यहाँ पर बैठा था ठीक है और अगर हम के को यहाँ बैठा दे और यहाँ बैठा दे तो यहाँ बैठा ध्याँ फी टो यहीं वाला एक केश बनेगा ठीक है इसी का एक केस बना लेता है कॉपी कर लेता है प्रते है जिसको हो गया अब चलो आगे देख लएते हम यह भी हो गया देखो एम जो है step 1-2 देंगे स्थषयाओं अर्ञआ नो Practice अजू है था और यहाँ आर अगर यहाँ बैठेगा आर अगर यहैं बैठ जाए जाए तो नौर्थइस्ट हो कि और आपका यहां बैड़ जाए तो एन फिर भी यहां हो सकता है यह सकता है कि अब क्या बोलाता हमको इसको हम इरेज करता है जब यह हो गया अब हमको बोला है क्यों जो है पी के दो ऊपर है ठीक है अब अब देखो यह वाला कंडिशन कहीं भी अपलाए हो सकता है इन दोनों में क्यूं अगर यहां बठा दे एक एक छोड़कर पी यहां बैठ सकता है जिनक्या यहां बैठ सकता है क्यों एक छोड़कर पी यहां बैठ जाएगा और देखो क्या वोला एक जो है ओके नीचे है या फिर एक्स फ्लेट में या फिर वाई फ्लेट में लेकिन एक ही जगावा चाहें तो एस यहां पर और यहां पर तो यहीं वाला आप लोग का ट्रू है ठीक है ऐसे करते हैं सॉल जब लेट फ्लोर फजल पॉल पॉल जो है ना सबसे आसान होता है मेरे इसाब से तो बस आप लोगे को थोखा काम लखना तो चलो इसका कोश्टन देख लेते हैं डो चार चुआ एम एंडब लेंक लीव ऑन दा इसेंप लोर सब्सक्राइब है एक कर अप्सक्राइब और सर्थ इस एंशर जाएगा आप लोगा टो एम दन्ट लिए अट एकस में कून नहीं रहता देख लेगे ओ पी आप में बोल रहा है ईद्याट ऐसमें ओपीर फिघो पी रहता है ओ ओ और बला था लेकिन पीतू रहता है और अर्वी रहता मैं तो ओने राता है तोओन सवाद अंसर हो जाएका आप लोगा तो वन ऐसर आуск یका न Chris में यह तो पूछ रहा है तो देख लेते हैं पी का डिरेक्शन एन के रिस्पेक्ट में तो क्या है देख लो साउथ वेस्ट तो साउथ वेस्ट आपका एंसर हो जाएगा साथ वेस्ट ये वाला एंसर है ठीक है अब चलो नेक्स्ट पजल को देख लेते हैं जिनको भी हिंदी में सुल्प करना है वह जासे इसकी इंसर्ट ले सकते हैं ठीक है देख लेते हैं एट परसंस एबी सीडी एफ जी एड़ एट टीट अराउंड ए स्क्वार टेबल आठ ल सब्सक्राइब करते हैं और वह आउट साइड करता है तो चलो हम यहाँ पर दो कंडिशन बना के चलते हैं कि स्क्वार टेबल बना लेते हैं कि यह दो एक दो तीन चार एक दो तीन और चार दो कॉर्णर वाला बोला था इंसाइड में ठीक है और मिडिल वाला आउट साइड में तो आउट साइड कर दिया ठीक है एक दो तीन चार एक दो तीन और यह चार यह इंसाइड होता है कि यह सब आउट साइड होगा अब चलो आगे पढ़ लेते हैं कि अदि थी परसन लाइक डिफ्रेंट कलर पिंग जो लोग है डिफ्रेंट कलर पसंद करते हैं ग्लू रेड्ट क्रीन एंड फेस्ट वाड़ा सेंटर और जो कलर पसंद करते हुद लोग मतलब किधा देख रहा यहां पर लिख लेते हैं कलर वाला जो पसंद करता है वह इनसाइड है ताकि हमको पता चल जाए इसको लिख के हम लोग बख लिए ठीक है डी सिट सेकंड टूदा लेप्ट पर लेप्ट पर एक लेप्ट में दूसरा बैटा है डी ठीक है तो एक बार यहां बैठेगा तो डी आप साट इदर औरो गठीक आलो आगे देखा लेता है ईसीट सेकंड टूदा राइट और लिख लेता है इस सेकंड टूदा राइट पैस eager तो यह क।ט-さब यह अले तो इन से के राइट में बैठा है मतलब इच अधर यहां लिख लेते हैं राइट टू इच अधर ठीक है यह लिख लिए हमने भी अब आगे देख लेते हैं परसन हूँ लाइक्स ब्लू इट अपोजिट टू दा वन हूँ लाइक रेड परसन जो ब्लू कलर पसंद करता है ना वह नहीं करेगा ठीक है यह भी कन्फर्म हो गया अब आगे देख लेते हैं सिटिंग तुदा लेप टोप एच एच के सेकेंड लड़ में जो बैठा है वह लाइक रेड ठीक है अब देख लिए एच के जो सेकेंड लेट में बैठा है एक दो यह वाला बंदा ये क्या पसंद क जो है immediate right of G है, who sits opposite to D, और G जो है opposite है D के, तो D यहाँ पर तो G यहाँ पर, इस case में D यहाँ पर तो G यहाँ पर, ठीक है, और C जो है G के just right में बैठा है, तो C यहाँ पर हो जाएगा, इस case में C यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, confirm हो गया यह वाला, काट देते हैं हम लोग, जो है C के right में दुसरा, C के right में दुसरा, एक दो, यहाँ आ जाएगा, ठीक है, इस case में देखो, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, इसको भी हम कार्ड देते हैं, अब देखो क्या बोला था, एच और एप कोई color ने पसंद करेगा, और blue वाला जो है, वो red की और देखेगा, ठीक है, तो यहाँ को कुछ, पता ने चर रहा है, ठीक है, हम देख लेते हैं, तो इस condition को बैठा के देखते हैं, ठीक है, एच के left में जो दूसरा बैटा वो red पसंद करेगा, तो देखो, और h को भी या, कोई color पसंद नहीं है, ठीक है, अगर h यहाँ बैठ जाए, जा पिर h यहाँ भी बैठ सकता है, यहाँ भी बैठ सकता है, तीन कंडिशन है, तीनों कंडिशन को फिल्फिल तो करना पड़ेगा, और एक देखो, एक कंडिशन बहुत अच्छा कंडिशन था, b और a, f जो है, एक दूसरे के right में बैठा है, इसका क्या मतलब है, देखो, कोई जग है, वो rate पसंद करता है, देखो, h के दूसरा left किदर होगा, एक, दो, यह वाला, और उसको, वो rate पसंद करता, तो यह rate हो जागा, यह जो है, इसमें rate हो गया, तो इसको नीचे लिख ले देने, तो फ्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है, second condition को भी क्योंकि fulfill करना है, तो e rate पसंद क condition, h और एप जो है, कदर पसंद ने करता है, तो एप कदर पसंद ने करेगा, यहापर क्या आएगा, एप तो नहीं हो सकता है, तो b e होगा, ठीक है, भी यहापर तो एप यहापर बैठ जाएगा, ठीक है, यह तो हो गया, अब आगे देख लेते, इसको भी satisfied कर लेते, उसके एप के राइट में एफ हो सकता है, या फिर एप के राइट में भी हो सकता है, यहापर कोई confirm नहीं था, इसलिए हमने oblique में लिखा है, ठीक है, अब देख लेते हैं, तो h तो confirm हो गए, यही पर बैठेगा, और h के left में दूसरा जो बैठा है, वो rate पसंद करता है, तो h के left म आपका B, और यह हो जाएगा आपका app, तो यहां हम app कर लेते हैं, ठीक है, अब चलो यह भी हो गया, यह भी हो गया, ठीक है, और क्या बलता है, एच और आप color पसंद नहीं करता है, ठीक है, देखो बैठ, और color जो पसंद करता है, वो inside में होगा, यह तो confirm है मेरे को, यहाप पर बैठा, color पसंद करा, corner की और, अब B, बुलू पसंद करता है, ठीक है, चलो इसको थोड़ा सामने लिख लेते हैं, ने तो confusion होगा फालतु में, तो यह बुलू, ठीक है, अब क्या H में color कोई भी बैठा सकते हैं, नहीं बैठा सकते हैं, और color जो है, आपका inside में होगा, या तो C वाला में होगा, या तो H वाला में है, लेकिन H color पसंद नहीं करेगा, तो C एक color पसंद करेगा, और खोन सा एक color बचा हुआ है, ग्रीन, तो ग्रीन आप लोग का यहाँ पर हो जाएगा, तो यह वाला condition आपका एकदम से true है, 100% true है, ठीक है, लेकिन इसको भी हम satisfied कर करने से ज्यादा उसको सीखना जरूरी है, ठीक है, मेरा motor तो यह है, ठीक है, तो यह वाला 100% correct है, तो चलो मैं इसको भी देख लेता हूँ, यह क्यों गलत हो रहा है, ठीक है, अब देखो, बोला था, और देखो, HF जो है, color पसंद नहीं करेगा, HF color पसंद नहीं करेगा, तो F यहाँ तो color पसंद नहीं कर रहा है, यहाँ पर क्या color पसंद कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो मेरा green कहा जाएगा, A में आ जाएगा, ठीक है, ग्रीन लेकिन यहाँ पर आ गया, ठीक है, इसमें भी यह भी त्धह्ण कर रहा इसमें कुछ मिस्टिक हो एक देख लेते यह इनकी इंसाइड इंसाइड है तर लेकिन कुछ मिस्टीक नहीं हुआ हो ते बुलू दिख बैठेक तो इसके साथ यह वाला कंडिशन आप लोग का प्रूह है इसमें टिक जलो देख लेते इसी के साथ कि भ्लैक्ट लाइक स्ट्रीन कलर और पसंद करता यहीं तो पूछ रहा तो ग्रीन कलर पसंद करता है तो और पसंद करता तो करता है और सी बोला ची वे और सी करता है लेकिन एंसर पिंलों का तो मतलब बैट को बाटा है तो देख लेतेरद as पाचवा तो एप सॉरी एप के राइट में पाचवा एप कहा बड़ा था यहाँ पर तो राइट साड एक दो तीन चार पाच ई होगा एंसर आपका यह एंसर हो जागा सी नंबर तो इसी के साथ मैंने दोनों को पजल कबर कर दिया हूं और इसी टाइप का आप लोग का के अंदर देखने मिलेगा यह 100 परसंट है ठीक है आप लोग देख लेना एक्जाम के अंदर जब जाओगे तो आपको इसी के अंदर पजल देखने को मिलेगा अगर आप लोग पजल पैक्टिस कर रहो ना तो आप लोग को मैं चार-पाच पजल बता बता रहा हूं उसी में करना वह वह और आप लोग को एक मिलेगा ट्रैंगल वहाला मिल सकता है ठीक है फैक को एक अंदर बैयंगलत होगिया देकैक यह तो आना आना है हो सकता है और एक हो सकता है कि लाइन में देदे कुछ नौर्थ में देखेगा और कुछ साउथ की और देखेगा इस तरह का पजल आप लोग को ज्यादा ज्यादा देखना है ठीक है और एक आप पेंटा गोनल वाला देख सकतो पेंटा गोनल से जो ऐसे होता ठीक है यह वाला कि इस तरह का ट्रेंड में चाहर रहा है तो आप लोग देख सकते हो लेकिन यह वाला में सो तो कंफर्म है कोई ने कोई सिप्ट में आप लोगों जरूर तीन पजला इसी तरह इसी बेस में मिल सकते हैं तो चले इसी की साथ सब्सक्राइब करते हैं अब तक के लिए गुड़